A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, REWA.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है विन्ध्या टाइम्स में। REWA जिले के गुड़ थाना क्षेत्र की रहने वाली एक महिला ने वर्तमान में डभौरा एसडीओपी विनोद सिंह के साथ पाँच पुलिसकर्मियों पर गंभीर आरोप लगाए हैं। महिला ने डभौरा एसडीओपी विनोद सिंह के साथ पाँच पुलिसकर्मियों के खिलाफ न्यायालय में परिवाद दायर किया था, जिस पर पीड़िता के साथ उसके गवाहों का बयान सुनकर न्यायालय द्वारा एसडीओपी विनोद सिंह, नईगढ़ी थाना प्रभारी जगदीश सिंह ठाकुर के साथ पाँच पुलिसकर्मियों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत अपराध दर्ज किया गया है, जिसके बाद इन सभी पुलिसकर्मियों को न्यायालय में पेश होने का नोटिस मिला है। बताया जा रहा है कि इन पुलिसकर्मियों द्वारा अपने घर में निर्वस्त्र नहा रही महिला को उसी हालत में घसीट कर पीटा गया। निर्वस्त्र महिला को एक कपड़े के सहारे बिना महिला पुलिस की उपस्थिति में इन्हीं पुलिसकर्मियों के द्वारा थाने लाया गया, जिससे आहत होकर महिला ने कई जगह शिकायत की पर कहीं सुनवाई नहीं हुई। उसने इसके बाद न्यायालय का दरवाजा खटखटाया। ये पूरी घटना 13 मई 2018 की बताई जा रही है। बिना किसी बात के कार्रवाई का हवाला देकर जिले के तीन थानों का पुलिस बल गुड़ थाना क्षेत्र स्थित महिला के घर पहुँचा, जहाँ पर महिला अपने घर में बाथरूम में नहा रही थी। इसी बीच उसके घर पहुँचे पुलिसकर्मियों ने घर में उत्पात मचाने के साथ ही निर्वस्त्र हालत में महिला को उसके बाथरूम में घसीटते हुए उसे खूब पीटा और बाद में महिला के देवर के खिलाफ 376 का अपराध बताकर पुलिसकर्मियों द्वारा महिला को उसी स्थिति में शरीर पर एक कपड़े को डालकर पुलिस वाहन में बैठाकर थाने ले गए, उससे जिससे उस महिला को आघात पहुँचा और मामले को लेकर महिला ने कई जगह शिकायत की, लेकिन किसी भी प्रशासनिक कार्यालय में महिला की सुनवाई नहीं हुई, जिसके बाद महिला ने न्यायालय का दरवाजा खटखटाया, पुलिसकर्मियों के खिलाफ न्यायालय में परिवाद दायर किया, जहां पर महिला के कथन को सुनने के साथ ही गवाहों के बयानों के आधार पर न्यायालय ने इन सभी पुलिसकर्मियों को घटना का दोषी मानते हुए अपराध पंजीबद्ध किया है। जानकारी के मुताबिक वर्ष 2018 में गढ़ थाने में निरीक्षक के पद पर तैनात विनोद सिंह, तत्कालीन गुढ़ थाना प्रभारी हरीश द्विवेदी और पीएसआई जगदीश सिंह ठाकुर के साथ दो अन्य पुलिसकर्मियों ने महिला के साथ ज्यादती की थी, जिसके बाद महिला द्वारा न्यायालय में परिवाद प्रस्तुत किया गया और महिला के आरोपों को सही मानते हुए न्यायालय ने अपना फैसला सुनाया। आपको बता दें, न्यायालय से दोषी पाए गए तत्कालीन गढ़ थाना प्रभारी विनोद सिंह वर्तमान में REWA जिले के डभौरा एसडीओपी के पद पर तैनात हैं। वहीं पीएसआई जगदीश सिंह ठाकुर नईगढ़ी थाने में थाना प्रभारी के पद पर पदस्थ है। इसके अलावा हरीश द्विवेदी को पूर्व में एक प्रकरण के चलते बर्खास्त कर दिया गया था और इनमें दो अन्य पुलिसकर्मी भी शामिल हैं, जिनके खिलाफ न्यायालय में प्रकरण पंजीबद्ध करते हुए नोटिस भेजा गया है।
मामला है किस प्रकार से इसमें पैरवी की गई?
गई आपके द्वारा कहाँ क्या मामला है?
मैं एडवोकेट बी एल तिवारी, जिला एवं सत्र न्यायालय REWA से। क्या है कि आज के चार पाँच साल पहले का मामला है। ये गुढ़ थाने के पुरवा गांव में एक सीमा पटेल उर्फ सोनू नाम की महिला है, जिसके घर अटेंडम विनोद सिंह टीआई, हरीश सिंह हरीश कुमार दुबे व जगदीश सिंह ठाकुर और दो अन्य पुलिसकर्मी अटेंडम उनके घर पहुंच गए और घर के अंदर घुस करके मारपीट करने लगे। सीमा के ससुर को, सीमा के पति को मारपीट कर रहे थे और इतने में पुलिस वाले, ये टीआई लोग, सीमा अपने घर के अंदर बाथरूम में स्नान कर रही थी तो लात तेजी से दरवाजे पर मारे और दरवाज़ा टूट गया। इसके बाद सीमा नग्न अवस्था में स्नान कर रही थी, उसको ये तीनों मिलकर घसीट कर बाहर ले आए। बाहर ले आने के बाद लात, घूंसा, जूता, चप्पल की, जूते की एड़ियों से मारना शुरू किए। इतने में लोग वहाँ उपस्थित हुए और नग्न स्त्री के ऊपर कपड़ा डाले और बोले, साहब ये आप क्या कर रहे हो? कौन सा ऐसा अपराध हम लोगों ने किया कि ऐसी सजा आप हमें दे रहे हो? तो गाली गलौज देने लगे और सीमा के साथ काफ़ी मारपीट किए। मारपीट किए तो गांव के लोग काफ़ी और काफ़ी बल जुट गया। गांव में शोर शराबा हो गया, पुलिस आई है और नाहक रूप से सीमा के घर और उसके लोगों को मारपीट रही है। काफ़ी भीड़ इकट्ठा होने लगी तो ये पुलिस वाले घर से बाहर जाकर फ़ोन किए और तीन चार गाड़ी पुलिस मौके स्थल पर आ गई। पुलिस आई, इसके बाद सीमा को घसीटते हुए उसके पति को और उसको देवर को, तीनों को घसीट कर पुलिस की गाड़ी में बैठाए और गाड़ी में बैठाने के बाद सीधे ले गए थाना गुढ़। गुढ़ ले जाकर के इन लोगों के साथ काफ़ी मारपीट की गई। मारपीट का दृश्य तो इतना भयावह था, उसकी फोटो पिक्चर बनी हुई है, वर्तमान में नहीं है, नहीं आपको दिखाता। इतनी मारपीट गई, इवन उन वो सीमा के साथ और सीमा के देवरों को पैर ऊपर उठा उठा करके इतनी पिटाई की गई। इसके बाद इन लोगों से कहा गया कि अपने घर वालों को फ़ोन करके एक लाख रुपए की व्यवस्था कराओ तो छोड़ देता हूँ, और नहीं तो तुम लोगों के विरुद्ध मुकदमा दर्ज होगा। तब सीमा हाथ जोड़कर बोलने लगे कि गरीब आदमी हम लोग साहब, एक लाख रुपए हम कहाँ पाएंगे, हम लोग तो किसी तरह मेहनत मजदूरी कर खाने कमाने वाले लोग हैं, हमने क्या अपराध किया साहब, हमको निर्दोष फंसा रहे हो। तो पुलिस वालों ने मारपीट किया और तत्काल इन लोगों के विरुद्ध प्रकरण पंजीबद्ध किया।
उसके बाद क्या हुआ यहाँ?
यहाँ पे न्यायालय मामला आया।
हाँ, प्रकरण पंजीबद्ध किया, इनकी जमानत न्यायालय में हो गई। इसके बाद ये लोग मेरे पास आए तो मैं एक आवेदन जो है थाना गुढ़ के लिए बनाया, लेकिन थाने द्वारा इन लोगों को भगा दिया गया, इनकी सुनवाई नहीं की गई। तब मैं माननीय पुलिस अधीक्षक महोदय के यहाँ, तत्कालिक जो पुलिस अधीक्षक थे उनके पास मैं फरियादिया को लेके गया और सारी परिस्थितियों और दृश्य को जो फोटो एल्बम थे दिखाया कि साहब आपके अधीनस्थ कर्मचारी इस तरह से मानव सेवा न कर कर इस तरह से बर्बरतापूर्ण कार्रवाई कर रहे हैं। एसपी साहब ने हमें आश्वासन दिया कि ठीक है वकील साहब, मैं प्रकरण की जांच कराता हूं, किंतु एक महीना बीत गया, इसके बाद भी पुलिस थाने द्वारा या पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा के विरुद्ध कोई कार्रवाई नहीं की गई। तब मैंने न्यायालय में परिवाद पत्र प्रस्तुत किया और घटनास्थल के साक्ष्यों को न्यायालय के सामने प्रस्तुत किया। न्यायालय ने साक्षियों का और फरियादिया के बयान को पाया और इन लोगों के ऊपर मुकदमा पंजीबद्ध करके इनको न्यायालय में उपस्थित होने और समन जारी किया गया है।
कितने लोग आरोपी क्या नाम है?
पांच लोग आरोपी बने हैं। एक विनोद सिंह हैं, हरीश दुबे हैं, जगदीश सिंह ठाकुर हैं और मानधाता तिवारी हैं और एक मनीष पांडे हैं।
ये कब ये इस बात को लेकर ये
का मामला है।
आदेश कब जारी किया गया है?
आदेश ये भी हुआ है, ये दिनांक चौदह ग्यारह दो हजार बाईस को। अब ये अभियुक्त हो गए, इनके विरुद्ध प्रकरण पंजीबद्ध हो गया, तो जो प्रक्रिया है कानून की, जो प्रक्रियाएं हैं उसके तहत कार्रवाई।
न्यायालय से सम्मन जारी हो गया।
हाँ, न्यायालय से सम्मन इनके हाजिरी के लिए जारी हो गया है। अब अब ये न्यायालय में हाजिर हों और अपना जमानत का आवेदन प्रस्तुत करें। अब न्यायालय क्या करती है ये तो न्यायालय के ऊपर है।